आज मैंने सोचा कुछ खास tips लेके आऊँ आपके लिए, जो सबसे ज़्यादा आपके काम आए और साथ ही में आपका समय बचाए और पैसों की भी बचत हो। Hello everyone and welcome back my channel. कैसे हो आप लोग? होप आप लोग ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, मैं आपको बता दूं, आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए। जो भी वीडियो आपको पसंद आता है अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। मेरा आज का पहला टिप है
ये बैलून। बैलून जो बच्चे अक्सर फुलाते हैं और इधर उधर फेंक देते हैं, तो उन्हीं में से मैंने भी एक बैलून ले लिया है और साथ ही में ले लिया एक सीजर। बहुत ही अच्छा और आसान और कारगर का है ये। आप बैलून को बीचों बीच में एक छेद कीजिए, हो सके तो आप तीन चार छेद इसके चारों तरफ और कर दीजिए। इससे क्या होगा, जब हम लोग फूलों में पानी डालेंगे तो आप पाइप के मुंह के आगे से ये बैलून को लगा लीजिए। अगर बैलून ढीला हो जाए तो उसे अच्छे से बांध लीजिए। उससे क्या होगा, आपका जो पानी है ना पेड़ों पर एकदम से गिरेगा नहीं, और जिससे हम लोगों के पेड़ों में अक्सर गड्ढे हो जाते हैं, फूल में जब पानी डालते हैं तो गड्ढे होने लगते हैं, तो इससे वो प्रेशर एक साथ ना पड़कर तीन चार तर, तरफ से गिरेगा तो उससे पेड़ों में गड्ढा नहीं होगा और हमारे फूल भी खराब नहीं होंगे। और जब हम फूलों को वॉश करते हैं ना, उसमें पाइप के मुंह के आगे से हाथ लगाते हैं, तो इससे हमें पाइप के मुंह के आगे से हाथ भी नहीं लगाना पड़ेगा। और मैंने क्या यूज़ किया है, मैंने यूज़ किया इसे वॉश बेसिन में लगा के। वॉश बेसिन धोने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हाथ से पानी लेना पड़ता है और चारों तरफ वॉश बेसिन के धोना पड़ता है। तो ऐसा ना कर कर मैं बैलून को चारों तरफ घुमा रही हूँ और उससे मेरा वॉश बेसिन साफ हो जा रहा है। तो मेरा नेक्स्ट टिप है ये कुर्ती के लिए। तो दोस्तों, ये जो कुर्ती है, अब गर्मियाँ आ गई हैं और कुर्तियों की तह बनाना बहुत ही मुश्किल काम होता है, क्योंकि अगर हम इन्हें बनाते हैं तो इनमें सिलवटें पड़ जाती है, फिर हमें जल्दीबाजी में कहीं जाना होता है तो हमारी कुर्ती में प्रेस नहीं होती, इसलिए हम फिर उसे छोड़कर दूसरी वाली कुर्ती को पहन लेते हैं। तो इससे आपकी जो जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ, अगर आप लोग इस तरह से करेंगे तो आपकी कुर्ती को मैं ना तो सिलवटें पड़ेंगी और ना ही आपको इसकी तह बनाने में कोई दिक्कत होगी। मैंने एक ऊपर से पकड़ा है गले की तरफ से और एक बीचों बीच में पकड़कर उसे सबसे नीचे वाले कोने को पकड़ के कर लिया, रख लिया है और उससे इससे मेरी कुर्ती की आसानी से तय बन चुकी है। तो दोस्तों, आप जैसा जैसा वीडियो में है ऐसे ही आप करते जाइए, इससे आपकी कुर्ती की तय बहुत अच्छे से और आसानी से बनेगी और ना ही इसमें कोई सिलवटें आएंगी। जैसे मार्केट में बनाते हैं ना, उसी तरह से इसकी तय आसानी से बन जाती है। तो होप आप लोग को ये टिप पसंद आया होगा। तो मेरा थर्ड टिप है ये कोलगेट। अक्सर हम लोग किचन में काम करते हैं और हमारा हाथ कहीं ना कहीं से जल जाते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, कोलगेट जैसे ही मेरा हाथ जलता है तो मैं वहाँ पे कोलगेट लगा लेती हूँ। कोलगेट लगाने से क्या होता है, हमारे हाथों में जो जलन होती है वो कम हो जाती है और उसमें पानी वाला फफूला भी नहीं उठता है। तो आप लोग भी ऐसी कीजिए, इससे आपके हाथों में ना तो जलन होगी और जलन आसानी से ठीक भी हो जाएगी। तो दोस्तों, ये तो हर महिला के ऊपर परेशानी आती है, तो ये टिप जरूर आजमाइए।
तो दोस्तों, अब मेरा नेक्स्ट टिप है ये बैंडेड। अक्सर हम लोग जब बैंडेड का यूज़ करते हैं, हमारे हाथ कट जाते हैं, पाँव कट जाते हैं, तो हम लोग बैंडेड का यूज़ करते हैं ताकि वहाँ पर ब्लीडिंग ना हो। तो जब भी हम बैंडेड लगाते हैं तो वो बैंडेड आसानी से निकल के गिर जाता है, क्योंकि वो एक के ऊपर एक चढ़ता है और वो ढीला हो जाता है। तो मैं क्या कर रही हूँ, इसके दोनों तरफ से बीच बीच में कट लगा दे रही हूँ, आधे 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 में कट लगा दे रही हूँ, जो बीच का पोर्शन है उसे छोड़ दे रही हूँ। देखिए जैसे मैंने वीडियो में किया है। इससे क्या होगा, आपका बैंडेड आसानी से नहीं निकलेगा। अगर आप इसको फिंगर में यूज़ करते हैं तो ये और अच्छा है, लेकिन मेरे बेटे के पाँव में चोट लगी थी तो मैं इसे उसके पाँव पे लगा के ही आप लोग को दिखा रही हूँ। मैंने क्या किया, दोनों तरफ से कट लगा दी और अब बैंडेड का पीछे से जो छिक्कल होता है ना, उसे मैंने निकाल दिया है। छिक्कल आप बाद में ही निकालें, पहले कट कर लें। तो छिक्कल निकालने के बाद इसे जिस पोर्शन में आपके चोट लगी है उस पोर्शन में लगा लगाइए। जैसे ही आप लगाएंगे तो जो इसके, ये देखिए यहाँ पर चोट लगी हुई है, इसके जो कट है ना वो एक एक लेफ्ट को राइट राइट साइड को क्रॉस कीजिए और राइट को लेफ्ट साइड को क्रॉस कीजिए, और ऐसे ही दूसरी साइड से भी जो राइट को है लेफ्ट की साइड को क्रॉस कर दीजिए और राइट को लेफ्ट की साइड से। इससे क्या होगा, बैंडेड आसानी से नहीं निकलेगा। अगर ये ट्रिक आप हाथ में करते हैं तो हाथ की तो फिंगर में बहुत आसानी से बैंडेड फिट हो जाता है और हमारे हाथों में दर्द भी नहीं होता है और बैंडेड बार बार निकलने का झंझट नहीं होता है। तो दोस्तों मेरा नेक्स्ट टिप है ये लाइटर। अक्सर हम लोग किचन में काम करते हैं और लाइटर की सफाई करना भूल जाते हैं। तो लाइटर को सफाई अगर हम नहीं करते हैं तो इसमें जो निकलने वाली आगे से रेज होती है, जो चिंगारी निकलती है, वो बुझने लग जाती है और कभी निकलती कभी नहीं, आगे से फूंक मारते हैं तभी जाके वो सही होती है। तो इसको हफ्ते हफ्ते में साफ कीजिए। ये देखिए एक ईयरबड की मदद से मैं इसे साफ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छे से और आसानी से साफ हो जाता है। आप ईयरबड लीजिए और इसके अंदर चारों तरफ घुमा लीजिए। देखिए कितनी ज़्यादा गंदगी निकल रही है। इससे क्या होता है ना, हम लोग किचन में अक्सर काम करते हैं, ऑयल का काम होता है किचन में, तो हम लोग लाइटर को इधर उधर रख देते हैं और इसमें क्या होता है, धूल डस्ट आके चिपक जाती है और फिर हमारा लाइटर ख़राब हो जाता है। तो अगर आपका भी लाइटर इसी तरह से ख़राब हो गया है तो आप एक
ईयरबड की मदद से साफ कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मेरी ये टिप कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक ले बाय बाय। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, घर पर रहें।